Hello everyone, welcome to Adl pharmacy YouTube channel. दोस्तों, फार्मासिस्ट की बहुत बड़ी बम्पर वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें फार्मासिस्ट के कुल पंद्रह पदों पर यहां पर वैकेंसी दी गई है। तो इसके बारे में आगे वीडियो में बात करने वाले हैं और आपको बता दूं कि बहुत ही बड़ी वैकेंसी होने वाली है। कई स्टूडेंट्स को इसका लगातार वेट कर रहे थे कि सर फार्मासिस्ट की वैकेंसी कब आने वाली है। तो देखिए, आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि बिहार में जो आपके स्वास्थ्य विभाग में फार्मासिस्ट की वैकेंसी आई है, पंद्रह पद वहाँ पर रिक्त हैं, वहाँ पर उनके लिए जो वैकेंसी आई है उसके लिए पूरी डिटेल में बात करेंगे। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आने वाली सभी फार्मासिस्ट की वैकेंसी की अपडेट आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलने वाली है। तो चलिए नीचे देखते हैं कि यहाँ पर क्या क्या दिया गया है बिहार की pharmacist Vacancy के बारे में। तो आप देख रहे होंगे कि इसमें दिया गया है बिहार तकनीकी सेवा आयोग फार्मासिस्ट भर्ती 2023। तो आप देख रहे होंगे बीटीएससी pharmacist Vacancy 2023, जिसमें आप देख रहे होंगे कि इसमें हेल्थ डिपार्टमेंट बिहार, यानी कि जो भी आपका ये डिपार्टमेंट है हेल्थ डिपार्टमेंट बिहार का, उसमें ये वैकेंसी आई हुई है फार्मासिस्ट की। कुल यहाँ पर पंद्रह पद यहाँ पर इसमें यहाँ पर रखे गए हैं कि टोटल फार्मासिस्ट की पंद्रह भर्ती यहाँ पर होने वाली है। फर्स्ट अप्रैल को बीटीएससी pharmacist Vacancy के लिए अखबार में नोटिफिकेशन दिया गया था कि जल्द से जल्द पंद्रह पद यहाँ पर आपके लिए फार्मासिस्ट की वैकेंसी आने वाली है, लेकिन वो अभी स्थगित कर दी गई है और उसका अभी न्यू न्यू नोटिफिकेशन आया है कि जल्द से जल्द इसमें नीचे दिया गया है कि यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन स्टार्ट, आप देख रहे होंगे कि पाँच अप्रैल से यहाँ पर आपके अप्लाई जो भी आपका आवेदन है वो स्टार्ट हो जाएगा और ऑनलाइन की लास्ट डेट जो होगी वो आपकी चार पाँच दो हज़ार तेईस होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इसे अभी तक स्थगित कर दिया गया है। जो भी आपके फर्स्ट अप्रैल को ये भी आपका जो ऑनलाइन आवेदन होने थे उसे स्थगित करके अब ये पंद्रह सौ उनतालीस पद जो है बिहार में उनकी जो है अब ऑनलाइन स्टार्ट कर दिया गया है पाँच अप्रैल से, जो कि इसकी लास्ट डेट रहने वाली है चार पाँच दो हज़ार तेईस तक। और एग्जाम की डेट अभी तक यहाँ पर कोई मेंशन नहीं की गई है। चलिए नीचे आप बात करते हैं बिहार फार्मासिस्ट एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। तो जनरल, ईडब्ल्यूएस और बीसी के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये फीस का कट ऑफ होने वाला है। एससी, एसटी और ईबीएस के लिए पचास रुपये और अदर स्टेट में जो अभी आपके आते हैं उसमें दो सौ रुपये यहाँ पर इसका कट ऑफ रहने वाला है फीस का। चलिए नीचे बात करते हैं बिहार फार्मासिस्ट भर्ती की एज लिमिट की। आपको बता दूं कि यहाँ पर जो भी अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है, जैसे कि जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों में जो भी आपके मेल कैटेगरी के हैं उनमें 21 से लेकर सैंतीस साल, और जो भी इसमें आपकी जनरल ईडब्ल्यूएस में फीमेल आती है उनमें 21 से लेकर 40 साल यहाँ पर फीमेल की एज लिमिट रखी गई है। और बीसी ईबीसी में आपके जो मेल फीमेल आते हैं उसमें 21 से लेकर 40 साल, एससी एसटी वालों में मेल और फीमेल के लिए यहाँ पर 21 से 42 साल यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है। तो चलिए, बहुत ही बड़ी आपके लिए न्यूज़ है कि जो भी आपकी फार्मासिस्ट की वैकेंसी है उसमें बहुत ही बड़ा आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिलने वाला है और जल्द से जल्द आप पाँच अप्रैल से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि इसमें क्या क्या आपकी फार्मासिस्ट की एलिजिबिलिटी रहने वाली है कि अगर आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या क्या उसका क्राइटेरिया चाहिए, क्या क्या उसकी एलिजिबिलिटी है। तो चलिए बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में।
आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए विद साइंस के साथ। सेकंड है डिप्लोमा इन फार्मेसी और थर्ड है registered in Bihar pharmacy council. तो देखिए आपको बता दूं कि जिनका भी रजिस्ट्रेशन हुआ है बिहार फार्मेसी काउंसिल में तो वो इसके लिए एलिजिबल है, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बाकी अदर स्टेट के नहीं कर सकते, क्योंकि वैकेंसी जो है बिहार स्टेट के लिए ही है। जिनका भी रजिस्ट्रेशन बिहार फार्मेसी काउंसिल में हुआ है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए आपको बता दूं कि जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी का जल्द से जल्द आपका नोटिफिकेशन आया है अभी भी, उसे स्थगित करके वो पाँच अप्रैल को यहाँ पर इसकी फार्मासिस्ट की ऑनलाइन आवेदन अब स्टार्ट होने वाले हैं। और हाँ, एक मोस्ट इंपोर्टेंट बात और बता दूं कि बी फॉर्म और एम फॉर्म वाले इसमें अभी तक कोई एलिजिबल नहीं है, इसमें नोट एलिजिबल दिया गया है। पटना हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार जो भी स्टूडेंट्स डायरेक्ट बी फॉर्म या फिर एम फॉर्म पास हैं वो एलिजिबल नहीं होंगे। चलिए अब बात करते हैं pharmacist category by seat detail के बारे में कि कौन सी कैटेगरी में कितनी सीट अवेलेबल है या कितनी पोस्ट अवेलेबल हैं। तो जनरल में 561, ईडब्ल्यूएस में 132 और ईबीएस में 333, बीसी में 105 और बीसीएफ में 65, एससी में 321 और एसटी में 22। यहाँ टोटल मिलाकर जो आपकी पोस्ट हो रही है वो पंद्रह यहाँ पर पोस्ट होने वाली हैं। तो उन सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की न्यूज़ है, जिनका भी रजिस्ट्रेशन बिहार फार्मेसी काउंसिल में हुआ है उनके लिए जल्द से जल्द पाँच अप्रैल से ये ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है और जल्द से जल्द आप इसमें आवेदन कर सकते हो। तो गाइस आप सभी को बता दूं कि अगर आप D pharma pass out students हो तो आप हमारे चैनल पर एक्टिव रहना, क्योंकि आने वाली सभी फार्मासिस्ट की वैकेंसी की अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलने वाली है। तो गाइस कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताना, ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।